जी बिनते एडम जी।
नहीं, मुझे एक्चुअली एडम से ही बात करनी थी, एडम सर से। मैं वेट।
कर लेना, एडम आ जाएगा थोड़ी देर में। आपने अभी ये अभी मैं सुन रहा था, तभी मैं खाना खा रहा था, तो वो आप बोल रही थी ना कि वो आधी अकल वाली बात जो है वो गलत है करके कुरान में, गवाही आधी है ना?
हम्म। जी।
तो जब आपने कुरान में गलत मान लिया कि ये चीजें गलत लिखी हुई है, तो उस कुरान वाले अल्लाह की आप अ, इबादत क्यों कर रही है?
जी। एक्चुअली ना कुरान जो लैंग्वेज में है वो लैंग्वेज बहुत बड़ी लैंग्वेज है, तो एक वर्ड के बहुत सारे मीनिंग्स रहते और कॉन्टेक्स्ट में रहता, तो मैं उसे अब मैं नहीं समझ सकती, वो तो सिर्फ उलामा जो है उन लोग समझ समझा सकते हैं।
नहीं, ये तो बहाना है ना, ये ये तो बहाना है ना आपका।
बहाना नहीं, बहाना कैसा हुआ?
आप कह रहे हैं मैं नहीं समझ सकती, तो आप बताइए कि अल्लाह ने ऐसी लैंग्वेज में क्यों उतारा जो समझ में ही नहीं आते किसी की? अगर ये लोगों के लिए है, अवामुन्नास के लिए।
अडोरेबल है वो लैंग्वेज बहुत।
हाँ जी।
बहुत अच्छी लैंग्वेज है वो, बहुत अम, प्यारी लैंग्वेज है, सुनने में बहुत अच्छी लैंग्वेज है, इसीलिए।
नहीं नहीं, सुनने में अच्छी होने से नहीं, यहाँ सुनाने के लिए थोड़ी ना बैठे है अ, कुरान। सुनाने के लिए बै- बिठाया अगर भेजा है अल्लाह ने तो गाने भेज देता। समझने के लिए भेजा है ना, लोगों की हिदायत के लिए भेजा है, दुनिया की भलाई के लिए भेजा है। तो वो सुनने में नहीं भी अच्छी लगती तो भी टेंशन नहीं रहता। उसमें बात अच्छी होनी चाहिए थी, उसमें बात आसान होनी चाहिए थी। आप खुद बोल रही है कि वो समझ में नहीं आता है, उसके कई सारे मीनिंग्स है, तो ऐसी लैंग्वेज में अल्लाह भेजा ही क्यों फिर, जो समझ में ना आए, और ये भी कहे कि इस कुरान को हमने आसान बनाया। ये तो कॉन्ट्रडिक्शन हो गया।
जी। नहीं, अ, आप लोग बोल रहे हैं ना सिर्फ ये एक मैन मेड दीन है, राइट? आप लोग ये क्लेम ये बोलते हैं ना आप?
आप भी तो मान रही है ना कि इसमें आधी गवाही वाली जो बात है वो बिल्कुल गलत बात अल्लाह ने कही है।
जी। अ, आधी गवाही नहीं, आप लोग बोल रहे हैं आधा दिमाग, आधी गवाही मैं इसके बारे में नहीं बोल रही हूँ, आधा दिमाग के बारे में बोल रही हूँ मैं।
हाँ, तो वो रसूलुल्लाह ने फरमाया है ना, नाकी से अकल होती है औरतें, बताया था ना आपको साजिद ने।
बस कुछ कॉन्टेक्स्ट में बोले वो, क्योंकि वो इमोशनल रहते ज्यादा, इसीलिए बस, और कुछ वजह नहीं है ना उसकी।
अच्छा, इ- एक मिनट, इमोशनल के आदमी लोग इमोशनल नहीं होते?
बिल्कुल नहीं, वो ज्यादा।
Are you sure आदमी लोग इमोशनल नहीं होते? इमोशन होते ही नहीं आदमियों के अंदर?
नहीं, लड़कियों से ज्यादा नहीं रहते।
हाँ ठीक है, अगर ऐसा नहीं होता, वो इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है किसके इमोशंस हाई है, किसके इमोशंस कम है।
लड़कियां ज्यादा रहते।
इमोशन सब में होते हैं।
नहीं नेचर, नहीं नेचर तो दोनों का अलग है ना, फीमेल और मेल का नेचर अलग रहता।
हाँ ठीक है। हाँ ठीक है, उससे उससे लेकिन आपकी अक- तो आप मानती है कि आप नाकिस अकल है?
ना किस मतलब?
Deficient in knowledge.
नहीं, नॉलेज में नहीं, वही तो मैं बोल रही हूँ, आधा दिमाग नहीं है औरतों का, ये नहीं है, ये गलत है।
अरे तो तुम्हारे रसूलुल्लाह कह रहे हैं ना कि औरतें डिफिशिएंट होती है अकल में।
कुछ कुछ कॉन्टेक्स्ट में बस, कुछ चीजों में, नॉट इन एवरीथिंग।
कुछ चीजों में नहीं बोला है ना रसूलुल्लाह ने, वहां पे बोला ही नहीं है कुछ चीजों में, ब्लैंकेट स्टेटमेंट दे दिया है।
तो इस इसीलिए ना आप लोग उसके लिए दूसरे दूसरे हदीसों को भी देखना पड़ता, दूसरे कुरान की आयतों को भी देखना पड़ता।
अच्छा कोई एक हदीस बताओ, सुनो बिनते आदम, कोई एक हदीस बताओ जहां पे अल्लाह के रसूल ने कहा है कि नहीं औरतें जो है वो पूरी अकल वाली होती है।
हम्म, जी। नहीं, अखल का तो मुझे नहीं पता है, लेकिन औरतों के कदमों के, माँ के कदमों के नीचे तो जन्नत है, बेटी जन्नत का रास्ता है।
तो आप ये मानती है कि आप, आप डिफिशिएंट इन नॉलेज है, आप इतना मानती है?
नहीं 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 नहीं,
अरे यार ये दोनों बात आप कैसे कर सकती है? या तो मान लो कि आप डिफिशिएंट इन नॉलेज है, खत्म, रसूलुल्लाह की बात को मान लो।
बस वो एक कॉन्टेक्स्ट में बोल रहे हैं ना।
कौन सा कॉन्टेक्स्ट, क्या कॉन्टेक्स्ट है बताओ?
वहां पर सिर्फ अ, उस बात पे है जो वो लड़ती ज्यादा है शोहरों से, बस।
शौहर से लड़ने के ऊपर से बात ही नहीं है कोई अकल की।
वो हदीस में है, अच्छा ओके। आप लोग जो हदीस दिखाए थे ना मुझे एक बार फिर दिखा सकते हो क्या?
हाँ चलो मैं आपको दिखा देता हूँ, एक मिनट रुको।
मैं शेयर कर दूं क्या?
है खुली हुई है साजिद?
हाँ। ये ना, ये रही ना?
एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मैं दूसरे स्क्रीन पे था। हाँ हाँ यही वाली। वो ईद की नमाज के लिए वो लोग थे तो रसूलुल्लाह ने वहां उनसे सदका इदका मांगा।
जी, ऊ- ऊपर से पढ़ दें क्या?
हाँ ठीक है
सही सही बुखारी 304 304। रसूलुल्लाह ईद उल अज़हा या ईद उल फित्र में ईदगाह तशरीफ़ ले गए। वहाँ आप औरतों के पास से गुजरे और फरमाया, अय औरतों की जमात, सदका करो, क्योंकि मैंने जहन्नम में ज़्यादा तुम ही को देखा है। उन्होंने कहा, या रसूलुल्लाह ऐसा क्यों? आपने फरमाया, तुम लान तान बहुत करती हो और शौहर की नाशुक्री करती हो। बावजूद अक्ल और दीन में नाकिस होने के मैंने तुमसे ज़्यादा किसी को भी एक अक्लमंद और तजुर्बाकार आदमी को दीवाना बना देने वाला नहीं देखा। औरतों ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह हमारे दीन और हमारी अक्ल में नुकसान क्या है? तो आपने फरमाया, क्या औरत की गवाही मर्द की गवाही से निस्फ नहीं है, यानी आधी नहीं है? उन्होंने कहा, जी हाँ है। आपने फरमाया, बस यही उसकी अक्ल का नुकसान है। फिर आपने पूछा, क्या ऐसा नहीं है कि जब औरत हैज़ा हो तो ना नमाज पढ़ सकती है ना रोज़ा रख सकती है? औरत ने कहा, ऐसा ही है। औरतों ने कहा, ऐसा ही है। आपने फरमाया कि यही उसके दीन का नुकसान है।
जी।
बल्कि यहाँ पे अगर हदीस देखे तो गवाही जो कुरान में आधी गवाही की बात हुई है, उसको रसूलुल्लाह ने अकल के साथ जोड़ा है, क्योंकि अकल कम है इस वजह से गवाही आधी रखी है।
हमें इस हदीस में ही साबित हो जा रहा रहमतुल्लिल आल- आलमीन है नबी बोल के। देखिए इधर क्या बोल रहे हैं नबी, पहले सदका करो बोल के।
अच्छा वो एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, रहमत लिल आलमीन है वो छोड़ दो।
जी। जी जी।
आप ये मानती है कि आप आधी अकल की है, कम अकल की है?
अगर नबी ने कहा है तो कुछ वजह से बोले होंगे बस।
तो आप उस वजह से मानती है कि आप आधी अकल की है?
उस वजह से मानूंगी, बट नॉर्मली जो नॉर्मली अगर कोई आके मुझे बोले कि अगर <laughs> आप आधी अक्ल वाली हो तो नहीं मानूंगी, अगर नबी बोले तो मानूंगी।
<laughs> यार दिमाग भेजो सब लोग, रोज कोई नहीं भेजेगा, सारे लोग दिमाग भेजो लाइव चैट में, दिमाग से भर दो।
न-
नहीं, आप मेरी बात सुनो।
अच्छा चूंकि सुनो बिनते आदम, चूंकि नबी ने आपको आधी अकल कहा है, इसके लिए मैं भी आपको आधी अकल वाली कह रहा हूँ।
नहीं नहीं, मैं आपकी बात नहीं मानूंगी।
क्यों नहीं?
मैं अभी वो बोली आपको, नबी ने बोला तो मैं मान ली, वो कॉन्टेक्स्ट में बस।
अरे नबी ने, हाँ तो नबी ने कहा ना कि आप आधी अकल है, तो मैं भी बोल रहा हूँ कि नबी की बात पर कि आप आधी अकल है।
हम्म, चलो मैं ये बात नहीं मानूंगी, ठीक है? आप मुझे आधी अक्ल मत बोलो, मैं आधी अक्ल नहीं हूँ।
क्या नहीं मानो? अरे तो आपके नबी ने कहा है ना। देखो इनको, इन इनको है ना मिर्ची
आपने करार
नबी ने
बहुत लग रही है। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, इनको मिर्ची बहुत लग रही है कि कोई इनको आधी अकल कैसे कह सकता है, लेकिन वही दिमागी अपंगता है जो जिन्होंने ये बात पहले कही है आधी अकल वाली, ये उनकी गुलाम बन के बनने के लिए रेडी है।
हम्म।
मेरे हुजूर आप मेरे को आधी अकल वाली बोलो मैं मान लूंगी, आप मुझे परफ्यूम लगाने पे प्रोस्टिट्यूट बोलो मैं मान लूंगी,
वहां पर कॉन्टेक्स्ट आप सुन, अस्तगफिरुल्लाह, आप लोग ऐसे वर्ड्स क्यों यूज करते हैं?
आप मेरे मुंह पे पेशाब कर दो मैं खुशी खुशी उसको पी लूंगी।
नहीं
ये बात ये हो गई है बिनते आ- आदम।
नहीं, आप सुनिए, यहाँ कॉन्टेक्स्ट क्या है? नबी फरमा रहे हैं कि सद- सदका दो, बचा रहे औरतों को जहन्नुम में जाने से।
हाँ वो, अरे तो सदका, सुनो सुनो सुनो, सदका ही लेना था रसूलुल्लाह को, तो सिर्फ इतना कह देते थे कि सदका दो सभी लोग।
हम्म,
उस पे ये पूरी जो गेम डाली है सदके को लेने के लिए।
तो रीजन भी देना हो, रीजन भी दे,
हाँ जी,
रीजन भी दे रहे ना, अगर बिना रीजन के हम अगर बोल दिए नबी।
हाँ रीजन दिया ना, क्योंकि रीजन दिया ना क्योंकि तुम आधी अकल हो और तुम्हारा तुम्हारा दीन में भी नुकसान है, तुमको पीरियड्स आते, तुम उसमें नमाज नहीं पढ़ सकती, तो वो तुम्हारा नुकसान है।
अच्छा है कि यहाँ पे एक और रीज़न है ना, कह रहे हैं बावजूद अक़्ल और दीन में नाक़िस होने के, मैंने तुमसे ज़्यादा किसी को भी एक अक़लमंद तजुर्बाकार आ- आदमी को दीवाना बना देने वाला नहीं देखा।
हम्म।
यानी तुम हो तो आधी अक़ल की, लेकिन एक चालाक से चालाक आदमी को भी हाँ, तुम दीवाना और अपना आशिक बना देती हो।
हाँ, मतलब तुम लोग फ्लर्ट करते हो।
कौन-सी अदाएँ करती?
फ्लर्ट और बेवकूफ करने वाली बिनते बिनते आदम तू फ्लर्ट और बेवकूफ करने वाली औरत है।
हाँ। बिल्कुल, आधी अक़ल होने के बावजूद भी अच्छे ख़ासे आदमी को अपना आशिक बना देती हो, अदाओं से। कभी ज़ुल्फ़ें लहरा के, कभी होंठ को खींच
है ना बिनते आदम, मानती है ना तू? तू मर्दों को जो है तू बेवकूफ बनाती है, अकलमंद मर्दों को तू बेवकूफ बनाती है।
यहाँ पर बस ये आप मेरे लिए ये सब वर्ड्स मत यूज करो प्लीज।
मैं नहीं कह रहा, अरे तौबा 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 अल्लाह, तौबा तौबा तौबा। बिनते आदम तुम तो हमारी बहन जैसी हो।
तो नबी ने नबी ने सुनिए मेरी बात, नबी ने सुनिए।
तुम्हारी सुनो सुनो बिनते आदम बिनते आदम बिनते आदम सुनो, तुम हमारी बहन जैसी हो, तुम्हारी इज्जत हमारे सर आंखों पे। अब बताओ मैं अच्छा जो तुमको बहन बना के तुमको मेरे सर आंखों पे रख रहा हूं, तुम्हारी इज्जत को, तुम्हारे एहतराम को, कि वो शख्स अच्छा जो ये कह रहा है कि तू आधी अकल। अब मैं वो मोड पे आ गया, नबी वाले मोड पे आ गया कि बिनते आदम जो है वो आधी अकल वाली है और वो लोगों को एक आ, दिमाग वाले इंसान को पागल बनाती है।
एक सेकेंड सुनिए, एक सेकेंड, एक सेकेंड। नबी जो है ना,
बोलो मैं अच्छा या नबी अच्छे?
नबी ऑब्वियसली आप तो कुछ है ही नहीं। एक सेकेंड, आप सुनो मेरी बात। तो
<laughs>
हम नबी बनना चाहते हैं। दीदी अगर हम नबी बनना चाहें।
तो हम भी नबी बन जाए, नबी की तरह। आपको बोले, आपको आपको अपनी जूती के नीचे रखे।
इमाम साजिद, आप आप तो प्रूव भी नहीं करे आप इमाम है बोल के। मैं आपसे सवाल करी थी आप इमाम है क्या बोलता, आप तो प्रूव भी नहीं कर सके।
बिनते आदम वो छोड़ दो ना अभी, बिनते आदम बिनते आदम हम भी नबी की तरह बन के अभी तुमको बोले बिनते आदम आधी अकल वाली।
ठीक है, ठीक है, आप मेरा एक्सप्लेनेशन सुन लो ना, ये हदी- हदीस पे एक्सप्लेनेशन।
अच्छा सुनाओ।
तो नबी एक पर्टिकुलर लड़की को लेकर नहीं बोल रहे, तो पूरे ओवरऑल ओवरऑल पूरी दुनिया को देख के नबी बोल रहे हैं यहाँ।
सुनाओ। तो उसमें तुम शामिल हो क्या नहीं हो?
तो ऐसी औरतें हैं, ऐसी औरतें हैं।
नहीं, तुम उसमें एक मिनट एक मिनट, ओवरऑल औरतों को जो बोले हो, बोले हैं नबी ने, उसमें तुम शामिल हो क्या नहीं हो?
जी। नहीं, तो जो ऐसा करती है उन्होंने नहीं हो।
तुम नहीं शामिल हो?
आप ये नहीं बोल सकते हो कि पूरे अ, जितने भी दुनिया में लोग हैं सारे लोग अच्छे हैं, आप ये बोल सकते हो क्या? नहीं बोल सकते ना।
नहीं। हाँ।
तो नहीं बोल सकते। तो यहाँ पर सारी औरतों को नहीं बोले, जो ऐसा करती है उन लोग के लिए मिसाल है।
नहीं ना, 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 नहीं।
सुनिए ना, आप मेरी बात सुनिए, जहन्नुम में क्या सारी औरतें हैं या ज्यादा औरतें हैं?
अच्छा अच्छा सुनो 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 सुनो, अगर मैं ये आपको बोलूं कि औरतें बीमार है,
जी। औरतें
बीमार है, उसमें सब औरतें बीमार होंगी या कुछ औरतें बीमार होंगी?
अक्सरियत यहाँ हदीस में देखिए, अक्सरियत मतलब ज्यादा। नबी ने ये नहीं बोला सारी औरतें।
वो ये देखो, वो तो ज्यादा जो है अक्सरियत जहन्नम में जाएंगी, लेकिन औरतों की क्वालिटी क्या बताई है?
तो उन औरतों की क्वालिटी वो नहीं, जहन्नुमी औरतें की।
अच्छा मेरे को चलो मैं एकदम सिंपल कर देता हूँ। मैं मैं एकदम बिनते आदम बिनते आदम बिनते आदम एकदम सिंपल करता हूँ। अगर ये चीज तुमको समझ में नहीं आई ना, तो समझ जाना दुनिया की कोई चीज तुमको समझ में नहीं आएगी, ठीक है? मुझे एक बताओ, तुम कह रहे हो कि ये सबकी बात नहीं है, ठीक है? ठीक है।
ठीक है जी।
अच्छा मुझे ये बताओ कि इसका जो सेकंड पार्ट है कि दीन में नुकसान है, फिर उस हिसाब से कुछ औरतों को हैज नहीं आना चाहिए, यानी अक्सरियत को हैज आएगा और कुछ को नहीं आना चाहिए, राइट?
जी।
ऐसा है?
गलत कोट कर रहे हैं आप फिर यहाँ पर मैनिपुलेट कर दे रहे आप मैनिपुलेट कर दे रहे हदीस को या आप मैं हदीस तो एक सेकेंड,
हाँ, मैनिपुलेट कैसे मैनिपुलेट? जब उधर अकल को सुनो, दो चीज रसूलुल्लाह ने इकट्ठी बोली है, अकल का नुकसान, आधी अकल, और और दीन का नुकसान, दोनों एक साथ बोले क्या नहीं बोले?
गुड पॉइंट sahil भाई।
बिनते आदम, दोनों चीज एक साथ बोली है क्या नहीं बोली है?
बोले बोले बोले।
तो that means अगर जो चीज तुम आधी अकल पे लागू कर रही हो, वही चीज दीन पे भी लागू होना चाहिए।
नहीं, एक सेकेंड, ये हदीस ठीक है, जो आप बोले मैं समझ गई, ठीक है।
नहीं?
आप जो जो मैनिपुलेट करना चाह रहे हो वो मुझे समझ में आ गया।
हाँ।
ये हदीस क्या है?
हाँ।
जो और जो औरतों को नबी ने दोज़ख में देखा है, राइट?
हाँ।
अक्सरियत नबी ने ये नहीं कहा कि पूरी औरतें जन- दोज़ख जाएंगी, बस थोड़ी जाएंगी, उन लोग की क्वालिटी ये है।
तो उस हिसाब से पूरी औरतों को हैज नहीं आना चाहिए। एक मिनट, उस हिसाब से पूरी औरतों को हैज नहीं आना चाहिए।
कि वो एक नहीं नहीं, इस हदीस का जब जस्ट एक, एक मतलब एक अ, मिसाल यूज कर रहे हैं इसमें नबी कि उन लोग की ये भी कमी है।
अरे मिसाल यूज कर बिनते आदम, देखो लास्ट टाइम तुमको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, नहीं सुनो, अभी इससे ज्यादा मैं तुम्हारी चालाकी या बेवकूफी बर्दाश्त नहीं कर सकता हूँ।
सुनिए ना। हम्म, ठीक।
उधर पे एकदम सिंपल तरीके से आपको बताया हूं कि जो चीज तुम आधी अकल पे डालोगे वही सेम चीज दीन के नुकसान पे भी तुमको लेना पड़ेगा। अगर तुम ये कह रहे हो कि सारी औरतें इसमें शामिल नहीं है, तो हैज के मामले में भी सारी औरतें शामिल नहीं होना चाहिए, क्योंकि दोनों चीज इकट्ठी बोली है रसूलुल्लाह ने। या तो ये बोलो कि अक्सरियत सारी औरतों को हैज नहीं आता।
ये दो कमियां है औरतों के राइट? पूरी औरतों के नहीं।
है ना कमियां?
जी, ये क, ये कमियां है औरतों में, तो इसके लिए सोल्यूशन सारी औरतों में है।
सारी औरतों के में है क्या नहीं है? Thank you. तो सारी औरतों में तुम आती हो क्या नहीं आती हो?
आती हूँ।
तो तुम आधी दिमाग वाली हो क्या नहीं हो?
अगर नबी ने बोला तो होंगी, मुझे इस पे रिसर्च करना होगा, ठीक है? नहीं, आप मेरी बात सुनो।
अभी से हम तुमको बिनते आदम सुनो, अभी से हम तुमको आधी अकल वाली बिनते आदम बोलेंगे। जी, आधी अकल वाली बिनते आदम, आगे क्या कहना है?
नहीं, मैं आधी अक्ल वाली नहीं हूँ, पहली बात ये है।
अरे फिर फिर तुम्हारे नबी झूठे, तुम डिसाइड करो तुम झूठे क्या तुम्हारे नबी झूठे?
दूसरी बात, तो यहाँ पर जो सेकंड सेकंड पॉइंट जो है ना, इसमें अ, बस हमारे नबी ये बोलना चाह रहे हैं कि सक- सदका दे के अपने अ, जो नेकियां हैं ना वो बढ़ाओ, बस इतना बोलना चाह रहे।
डिसाइड कर लो। हाँ। हाँ। हाँ, वो ठीक है, तुम अरे सदका मैं वही कहा ना कि सदका लेने के लिए ले लेते सबको आधी अकल और दीन में आधा क्यों बता दिया? नुकसान क्यों बता दिया?
उन लोग के अंदर ये प्रॉब्लम है, ये बोलना चाह रहे नबी।
तो आप मान रही है आपके अंदर ये प्रॉब्लम है, आप आधी अकल वाली है?
ठीक है, ठीक है।
डन? अच्छा, आधी अकल वाली बिनते आदम, आज खाना क्या खाया?
रोज तो डिप्रेशन खा रही हूँ आप लोगों के वीडियोस देख के बस।
अच्छा, आधी अकल वाली बिनते आदम आज नमाज़ पढ़ी?
जी अल्हम्दुलिल्लाह।
आधी अकल वाली बिनते आदम आज हवा खाया आपने?
बस हो गया आपका।
अरे क्यों बुरा लग रहा है?
सुन लो आप मेरी बात। नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
तो फिर क्यों चिढ़ रही है आप? हम आपको अभी से आधी अकल वाली बिनते आदम ही कहेंगे।
बुरा तो आप लोगों को लगना, बुरा तो आप लोगों को लगना।
<laughs> अच्छा
अ, अच्छा आधी
आप
ठीक है,
अकल
बोल रहे
आ आधी अ हाँ।
वाली दीदी आधी अकल वाली दीदी ये सुनिए, आप कोई चीज़ एक बार में सोचती हैं या दो बार में?
एक बार में।
एक ही बार में सोच लेती हैं?
अरे, 2 बार में सुनना चाहिए आधी अकल वाली आप एबीसीडी जब सीखी थी एबीसीडी जब सीखी थी तो बाकी बच्चों जो जो अ, ए
आप लोग इतना हाईलाइट क्यों कर रहे हैं इस चीज को? इस चीज को हाईलाइट क्यों कर रहे हैं? यहाँ सदका वाले चीज को भी हाईलाइट कर सकते हैं ना आप लोग।
हाँ, वो ठीक है, लेकिन आप आधी अकल वाली तो है ना, इतना तो कन्फर्म हो गया। जी, आधी अकल वाली बिनते आदम।
ठीक है, आप मेरी बात सुनिए। ठीक है, आप लोग बोल रहे कि ये ये दीन,
आधी अकल वाली बिनते आदम, आधी अकल वाली बिनते अच्छा।
आप पागल दिख रहे हैं अब मालूम, अपने आप को पागल प्रूव कर रहे हैं आप।
नहीं, नहीं, sahil भाई ऐसा कहते नहीं हैं, लेकिन ऐसे देखो किसी को का, जो काना हो उसको काना कहो तो अच्छा नहीं लगता ना, लंगड़ा को लंगड़ा को अच्छा नहीं लगता। हालांकि दीदी हैं, देखो आधी अकल की हैं, लेकिन कहना मुनासिब नहीं। क्या दीदी है ना, आप आधी अकल की हैं ठीक है, लेकिन कहना मुनासिब
और आप मुनाफिक हैं। ठीक है, सुनिए मेरी बात।
<laughs>
आप मेरी बात सुनिए। आप लोग बोल रहे हैं ये दीन एक मैन मेड है दीन, ठीक है, आप लोग बोल रहे हैं।
तो आधी अकल वाली बिनते आदम, फिर जब से आप ये क्यों कह रही थी कि मैं आधी अकल वाली नहीं हूँ?
क्योंकि मैं नहीं हूँ, मेरे पास पूरा दिमाग है, आप लोगों के पास जैसा है।
फिर नहीं हो?
तो दिमाग पूरा है वो तो ज
फिर अभी फिर से भाई ये कितने बार चेंज होती है भाई, ये लड़की कितने बार अपनी बात चेंज करती है।
नहीं, नहीं द
अभी देखो अभी बोल रही है मैं आधी अकल वाली नहीं हूँ, अभी थोड़ी
तो वो कॉन्टेक्ट
नहीं हम
देर पहले बोला था हूँ।
नहीं, अभी sahil साहब उन्होंने दिमाग पूरा कहा है कि दिमाग पूरा है, उसपे अक्ल है आधे में, आधे में खाली है।
मैंने बोला नहीं सुनिए, मैंने कहा अगर हुजूर ने बोला है तो वो कॉन्टेक्स्ट में ठीक है, मैं हूँ, मगर नॉर्मली मैं नहीं हूँ।
<laughs> ये बोल रही है मैं लड़की हूँ, लेकिन नॉर्मल सेंस में नहीं हूँ। मैं एक उसमें हाँ।
मैं हूँ नहीं, नहीं वो वाला हो गया sahil साहब sahil साहब, हूँ, हाँ, हूँ हूँ ही नहीं हूँ ही नहीं।
एक सेकंड,
मैं ही हूँ ही नहीं।
मैं <laughs> टीवी वाला मौलाना। मैं हूँ ही नहीं।
टीवी वाला बोला ना, मैं ही हूँ नहीं। <laughs>
आप मेरी बात सुनोगे या मैं लीव करूँ?
ये बोल रही है। अच्छा रुको ना बिनते आधी अकल वाली बिनते आदम थोड़ा रुक जाओ। अच्छा ये ये कैसा है कि ये बोल रही है कि मैं अ, एक कॉन्टेक्स्ट में मैं लड़की नहीं हूँ, दूसरे कॉन्टेक्स्ट में मैं लड़की हूँ।
आधी अकल वाली हुँ।
इधर लड़की की बात कहाँ से आ गई?
तो ये कभी लड़की है, कभी नहीं है। जी।
सुनिए, वैसा करने वाली लड़कियां आधी अकल वाली है, वैसा करने वाली लड़कियां आधी अकल वाली है।
सुनाइए। तो वैसा करने वाली लड़कियों को ही फिर हैज़ आना चाहिए, बाकी लोगों को नहीं आना चाहिए। अभी आपको एक्सप्लेन किया, सेम चीज रिपीट मत करो।
ठीक है, ठीक है, तो ऐसा लिखा हुआ है क्या?
आपको हैज़ नहीं आता? एक मिनट, अगर आप आधी अकल वाली नहीं है तो आपको हैज़ भी नहीं आना चाहिए। आपको हैज़ नहीं आता?
ये दो का कनेक्शन है ही नहीं ना, ये ये थोड़ी ये थोड़ी दिख रहा है इधर।
रसूलुल्लाह ने बताया ना कनेक्शन। एक मिनट, अ, अपना रुको रुको बिनते आदम, बिनते आदम रुको।
ठीक है, आप लास्ट के दो लाइन पढ़ो, आप लास्ट के दो लाइन पढ़ो।
तो साजिद थोड़ा सा ऊपर करो जहाँ पे हैज और वो दोनों बात कही है रसूलुल्लाह ने। ये देखो,
उम, हुँ, य यही मैं मैं क लिखा अ, हाइलाइट किया ना, जब औरत हैज़ा हो तो ना नमाज़ पढ़ सकती है, ना रोज़ा अ, ना औरत
नहीं ऊपर कहा ना कि वो उन्होंने दोनों सवाल किए ना रसूलुल्लाह से। ऊपर करो, ऊपर करो, एक मिनट वो मेरे को पढ़ने।
चलो, यहाँ से आया।
हाँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल अज़हा या ईद उल फितर में ईदगाह तशरीफ ले गए। वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औरतों के पास से गुजरे और फरमाया, ऐ औरतों की जमात, सदका करो, क्योंकि मैंने जहन्नम में ज़्यादा तुम ही को देखा है। इन्होंने कहा, या रसूल अल्लाह ऐसा क्यों? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा इधर देखना अभी कि क्या-क्या बातें इकट्ठे हो रही है। हाँ, कि तुम लान तान बहुत करती हो और शौहर की नाशुक्री करती हो। अच्छा अब देखना क्या-क्या बात इकट्ठा हो रही है। बावजूद अकल और दीन में नाकिस होने के, दोनों एक साथ आया है। बिनते आदम, आधी अकल वाली बिनते आदम, सुन रही है? आधी अकल वाली बिनते आदम,
वो सोच रही है कि मुझे सोचना है कि सुनना है कि नहीं सुनना।
आप मेरे साथ मजाक मत करो ऐसा,
अरे आधी अकल वाली बिनते आदम, ये देखो ये क्या लिखा है, बावजूद अकल और दीन में नाकिस होने के, दोनों चीज एक साथ कही है रसूलुल्लाह ने।
ट्रोल कर रहे हैं आप मुझे।
इकट्ठी कही है क्या नहीं कही है?
आप लाइन एक बार फिर से पढ़ो।
बावजूद अकल और दीन में नाकिस होने के।
ठीक है, अच्छी बात।
हाँ है ना, दोनों एक साथ इकट्ठी तुम्हारे सामने है। उर्दू आती है आपको, आधी अकल वाली बिनते आदम?
आप मुझे ये मत बुलाइए।
अरे मैं नहीं कह रहा, ये रसूलुल्लाह कह रहे हैं, ये देखो ना आपके सामने है। बावजूद अकल और दीन में नाकिस होने के। मैं कह रहा हूं बिनते आदम फिर से सुन लो, मेरी नजर में तुम मेरी एक बहन जैसी हो, तुम पूरे दिमाग वाली हो, तुम इंटेलिजेंट हो, तुम हमारे आंखों की नूर और हमारे लिए एक रिस्पेक्टफुल लड़की हो, sahil की नजर में, साजिद की नजर में। लेकिन जब मैं रसूलुल्लाह वाले मोड में आऊंगा तो फिर आप जो है वो आधी अकल वाली है। तो आधी अकल वाली बिनते आदम ये बताओ कि दोनों चीज एक साथ बोली या नहीं बोली रसूलुल्लाह ने? बावजूद अकल और दीन में नाकिस होने के, कही है क्या नहीं कही है दोनों एक चीज एक साथ?
जी बोले, और सिर्फ मिसाल के तौर पे बोले,
Thank you. मिसाल के तौर पे बोले?
मतलब एक्सप्लेनेशन देने के लिए कि ज्यादातर लो औरतें जहन्नुम में है, तो लोग को अलर्ट कर
हाँ वो ठीक है, लेकिन देखो बावजूद अकल और दीन में नाकिस, ये सबके लिए है क्या नहीं है?
सबके लिए
सबके लिए है ना, उसमें तुम भी शामिल हो क्या नहीं हो?
मैसेज, सबके लिए मैसेज सबके लिए।
उसमें तुम तो उसमें तुम भी शामिल हो क्या नहीं शामिल हो उस अकल और दीन के नुकसान में? तुमको भी तो हैज़ आता है ना, तुम्हारा दू- दीन का नुकसान होता है ना, नमाज नहीं पढ़ते हो तुम,
जी मैं भी हूँ। जी जी।
शामिल हो ना आप, तो ये नाकिसुल अकल में भी आप शामिल हो, तो आपको बुरा बिल्कुल नहीं लगना चाहिए।
अच्छा, आप लोग बोल रहे हैं ना ये मैन मेड है, ठीक है, और खाली कवर दीन, दीन इस्लाम दीन जो है मैन मेड है, तो चौदह सौ साल तक क्यों चल रहा है?
क्या मैन मेड है? हाँ
मतलब एक इंसान को पावर में आने के लिए इतने साल क्यों चल रहा?
ठीक है, आधी के पहले ये ये पहले यहाँ पे कंफर्म कर दो कि मैं आधे अकल वाली बिनते आदम हूँ, इतना कंफर्म कर दो, फिर मैं आपके नेक्स्ट सवाल का जवाब।
आप फिर इस पे शॉर्ट बना दोगे, वीडियो बना दोगे, मैं मुझे ये नहीं करना, रिपीट नहीं करना। नहीं, I don't want to repeat this, sorry.
क्यों? <laughs> नबी की बात रिपीट करने में आपको सवाब मिलेगा।
नहीं, ऐसा कहीं पर भी लिखा हुआ नहीं है कि नबी की बात रिपीट करने पे सवा, सवाब मिलेगा।
र, रसूलुल्लाह कहते हैं कि आपको अगर एक आयत भी पता हो तो वो लोगों तक पहुंचाओ।
नहीं।
तो मैं ये पहुंचाऊंगी कि आप लोग सदका सदका करिए, बस ये बात पहुंचाऊंगी मैं।
तो आपको अगर रसूलुल्लाह की हाँ।
हाँ बस।
क्यों आधी अकल वाली बात क्यों नहीं पहुंचाएंगी आप?
आधी अकल नहीं ना, यहाँ पर सिर्फ मैसेज ये है कि आप लोग सदका करिए क्योंकि आप लोग में ये कमियां हैं।
अच्छा हाँ, क्या कमी है?
और आप लोग में हाँ, ये कमी है कि औरतें अपना दिमाग पूरी तरीके से इस्तेमाल, उन लोगों ने है दिमाग, कंप्लीट दिमाग है, मगर इस्तेमाल पूरा नहीं करती है, बस ये है।
हम्म। अच्छा, और बोलो कि बिनते आदम भी पूरा दिमाग इस्तेमाल नहीं करती।
मैं जब इमोशनल हो जाऊंगी, जब मैं पूरा दिमाग यूज नहीं करूंगी।
अच्छा, तो आप बिना बिना मतलब नाकिसुल अकल है आप।
हम्म, अगर मैं इमोशनल नहीं होके अगर सिर्फ दिमाग से सोचूं तो मैं आधी अक्ल नहीं हूँ।
इधर रसूलुल्लाह ने ये बताया है कि जब इमोशनल होती है तभी वो नाकिसुल अकल होती है।
तो यहाँ पर ये सब लिखा हुआ नहीं रहता, एक्सप्लेनेशन में ये सब लिखा हुआ रहता, मैं जो बोल रही हूँ, जो आप लोग नहीं दिखाते।
क्यों? अरे क्यों? मैं अगर आपको एक मिनट एक मिनट, मैं अगर आपके बारे में कुछ चीज बोलूंगा, ठीक है, तो मैं पूरी बात बोलूंगा ना। अगर मैं ये कहूंगा कि आपको बीमारी है तो मैं बताऊंगा ना कौन सी बीमारी है,
जी।
है ना, कौन सी बीमारी है, किस वक्त वो बीमारी का शिकार होती है आप, पूरा बताऊंगा। तुम जो बोल रहे हो इमोशन में जब होती है तब नहीं, तो वो तो रसूलुल्लाह ने नहीं बताया। रसूलुल्लाह ने तो एकदम प्लेन सीधा सीधा बताया कि ये तो नाकिसुल अकल ही है।
मोस्टली नहीं, मोस्टली औरतें ना, देखो मैं एग्जांपल दूंगी आप लोगों के स्ट्रीम का ही। एक एक लड़की आप लोगों के स्ट्रीम में जो छाट छाट में रहती है हमेशा, श्रेया, जो हमेशा मुसलमान औरतों को इतने बुरे बुरे बातें बोलती, आप इसके बारे में क्या बोलना चाह रहे हो?
कौन बोलती तो?
कोई आके हम हम अगर बोल दिए इस्लाम अच्छा है या कुछ भी हम बोल दिए छाट में, तो वो औरत बोलती जाओ तुम मुता करो, जाओ तुम हलाला करा के आओ, जाओ तुम ऐसी हो, जाओ ऐसी हो। आप लोग देखो औरतें कैसे, इधर ही एग्जाम्पल मिल जा रहा है आप लोगों के स्ट्रीम में मिल।
अच्छा, मुद्दा को आप अच्छा समझती, एक मिनट एक मिनट, बिनते
नहीं बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, मैं नहीं बोल रही हूँ कि पक्का।
पक्का? तो आपके रसूलुल्लाह ने इजाजत क्यों दिए थे?
आप मुझे नहीं, आपको एक मैं नॉर्मल सी बात बोलूंगी। इस्लाम में, इस्लाम शुरू होने से पहले वहां पर ये सब चलता था, धीरे धीरे इस्लाम ने ये सब बंद करवाया।
अच्छा एक मिनट एक मिनट एक मिनट, अगर किधर पे प्रोस्टिट्यूशन चल रहा है, ठीक है, और मैं उस एरिया में जाता हूं, ठीक है, वहां चल रहा है, अभी पुलिस ने बंद नहीं कराया, वहां चल रहा है प्रोस्टिट्यूशन, तो क्या मैं अपने बच्चों को, ये यार एक मिनट रुको, एक मिनट रुको।
और एक सेकंड एक सेकंड, मैं आपकी बात सुनूंगी, एक सेकंड। जी। हम्म।
तो एक एरिया में प्रोस्टिट्यूशन समझो चल रहा है, ठीक है, और मैं इस्लाम की नजर के हिसाब से बोल रहा हूँ, प्रोस्टिट्यूशन चल रहा है, मेरा बच्चा जो है मुझे आके कहता है कि भाई मैं डैडी मेरे को है ना बर्दाश्त नहीं हो रहा, तो मैं उसको बोलूंगा भाई तीन गली छोड़ के प्रोस्टिट्यूट हाउस है, वहां पे चले जा, क्योंकि अभी बंद नहीं हुआ है, लोग कर रहे हैं, चलेगा ऐसा?
हम्म।
मुझे ना ये टॉपिक नहीं समझ में आई, सॉरी मैं ये टॉपिक पे बात भी नहीं कर सकती, प्लीज एक सेकंड।
किस टॉपिक पे?
ठीक है, मैंने आपसे सवाल,
आपको आधी अकल पे बात नहीं करना है, आपको मुता पे बात नहीं करना है, क्यों नहीं करना है?
मैं बोल रही हूँ ना, मेरा मेरा टॉपिक मैंने रखा, ठीक है। अब भी आपके मैंने आपके एग्जाम्पल दिया, आपके स्ट्रीम में ही जो चार्ट में है।
मुता पे क्यों बात नहीं करना है आपको? मुता पे क्यों बात नहीं करना है?
क्यों? क्योंकि वो गलत है, क्योंकि वो गलत है।
तो तुम्हारे रसूल ने तुम्हारे रसूलुल्लाह ने इजाज़त दी ना करने की।
तो वो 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 उस जमाने में होता था, तो वो बंद करवाया गया इस्लाम के ही जरिए।
हाँ, बंद करवान देखो, बंद करवाना और उस नहीं फ़र्क है।
देखिए मैं एक बात फिर बोलूंगी, इस्लाम
फ़र्क पहले ये बोलो कि फ़र्क है क्या नहीं है? एक चीज़ जो है चल रही है, आप उसको बंद करवा रहे हो और एक इंसान है जो उसमें इन्वॉल्व हो रहा है, दोनों में फ़र्क है क्या नहीं है?
फर्क है, फर्क है।
है ना? तुम्हारे रसूलुल्लाह को भले से वहाँ पे वो चल रहा था काम, रसूलुल्लाह को तो मना करना चाहिए था। बल्कि आप देखो मुता वाली हदीस अगर देखोगे, तो वो जो सहाबी जो दो आए थे, साजिद वो मुता वाली हदीस ज़रा लेके आना यार। जो दो सहाबी जो आए थे, सुनो मेरी बात, उन लोग ने सामने से बोला ही नहीं हमको मुता करने का है, वो तो बोल रहे थे कि हम खसी हो जाते।
नहीं नहीं जी
हम्म हम्म।
रसूलुल्लाह सामने से बोल रहे हैं। नहीं, नहीं।
नहीं, मुझे इस टॉपिक पे नॉलेज नहीं है, इसीलिए मैं इस पे बात नहीं करना चाह रही। तो आप,
तो जाओ फिर इस टॉपिक पे इस टॉपिक पे आप थोड़ा दिमाग लगाओ, लेकिन है तो आप आधी आधी अकल वाली।
मैंने मैं आपको एग्जाम्पल दे चुकी हूँ, सुनिए ना, मैं आपको एक एग्जाम्पल दे चुकी कि आपके जो व्यूअर्स है ना उसमें अ, क्यों मेल्स ऐसा ऐसे वर्ड्स यूज नहीं करते, औरतें ही क्यों ऐसे वर्ड्स यूज करते हैं, आप ये बोलो।
थोड़ा आधी अकल से दिमाग लगाओ। हाँ? क्योंकि उनका दिमाग पूरा है, जब वो देखती है ना कि आप जैसी आधी अकल वाली लेडी आके डिफेंड कर रही है, तो उनको गुस्सा आता है।
लान तान स्टुपिडिटी कर रही है ना, वो स्टुपिडिटी कर रही है ना, तो इस्लाम को बोले वो, औरतों को ना बोले।
नहीं, बिल्कुल नहीं, आधी अकल वाली तो एक
वो इस्लाम को बोले, औरतों को ना बोले।
अरे तो वही इस्लाम आपको आधी अकल वाली बोल रहा है, तो आप इस्लाम पे चिढ़ने के बजाय उन औरतों पे क्यों क्यों चिढ़ रही है जो हकीकत बता रही है?
मैं नहीं चिढ़ रही हूँ, मैं एग्जाम्पल दे रही हूँ, औरतें ऐसी होती हैं, वो मेल्स ऐसे ऐसे काम नहीं करते। आप लोग एक बार कबूले थे,
हाँ ना, तो वो तो सही बता रही है ना। अभी अगर मेल बोलेंगे तो आपको सुनो सुनो बिनते आदम सुनो मेरी बात सुनो बिनते आदम, अगर मेल हज़रात अगर आपको कहेंगे, तो आप वहाँ फे फेमिनिज़्म का कार्ड खेलेंगी।
आप लोग ही एक बार कबूले थे। सुमेरा, सुमेरा जब आए थे। बोलिए बोलिए। क्यों फेमिनिज्म तो अगर गर्ल्स भी रॉन्ग।
तो वो आपको
जी बोलिए बोलिए।
हाँ, इसी वजह से जो फीमेल हज़रात है, वो आके आप लोगों को आपकी हकीकत बताती है, तो इसमें आपको चिढ़ने की क्या बात है?
फेमिनिज्म।
छेड़ने की बात नहीं है, वो नीचा दिखा रहे औरतों को। आप इस्लाम को बाजू लगाओ।
अरे था वो नहीं दिखा रहे, तुम्हारा इस्लाम दिखा रहा है।
इस्लाम से ज्यादा इज्जत किसी मजहब में नहीं दी है औरतों को, किसी मजहब की है।
ओ क्या दी अकल वाली बिनते आदम।
ठीक है, और मैं इसका रेफरेंस भी दे सकती हूँ आपको।
आप रसूलुल्लाह के ज़माने में होती तो आपका भी मुता करवा देते, आपके साथ भी मुता करवा देते रसूलुल्लाह।
अच्छा sahil sahil भाई, sahil भाई,
हाँ।
सॉरी मैं इनकी सारी बातें सुन रहा था, लेकिन अ, मैं सारी आपकी डिस्क्रिप्शन सुनी, लेकिन अभी तक जो इन्होंने आखिरी स्टेटमेंट अभी दे दी है ना, मुझसे रहा नहीं गया
यस एडम साहब। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ। कौन-सी वाली?
कि इस्लाम ने सबसे ज्यादा इज्जत दी है औरतों को बाकी तमाम मजाहिब से की निस्बत।
अच्छा। हाँ। <laughs>
लाइक मैं अभी बैठा हुआ खाना खा रहा था और अभी मैंने कोई पाँच सात मिनट आठ मिनट बाद आपको तंग करना था, लेकिन ये जो इन्होंने स्टेटमेंट बोल दी है ना, इस पे मुझसे रहा नहीं गया
ये तो एडम साहब कभी बर्दाश्त कर ही नहीं सकते ना ये स्टेटमेंट।
यार।
ठीक है, आप बोलिए, आप बोलिए इज्जत कैसा नहीं है, आप बोलो, मैं बोल रही हूँ इज्जत कैसा है, आप पहले बोलो, मैं उसके बाद आपको बोलती हूँ।
हाँ भाई मैं बताता हूँ आपको। इज्जत कहते हैं हुर्मत को, निसा कहते हैं औरत को। जरा हुर्मत निसा पे एक कुरान की आयत दिखा दे जाए।
नहीं, आप फिर से एक, एक बार बोलिए लाइन आपकी।
इज्जत अरबी में कहते हैं हुर्मत को,
जी।
न- औरत को कहते हैं अरबी में निसा। मुझे हुर्मत निसा पे पूरे कुरान में एक आयत दिखा दें, वन वर्स ओनली।
ठीक है, मैं आपको दिखा दूंगी, आपको ईमेल कर दूंगी मैं इंशाल्लाह।
नहीं, ईमेल क्यों करेंगे? ईमेल गई बाबा जी के ठुल्लू में। आपने मुझे भी दिखाना है, कोई एक आयत दिखा दे कुरान में जो हुर्मत निसा के ऊपर हो, औरतों की इज्जत के ऊपर हो।
अगर मैं दिखा दूं तो आप अ, आप क्या करोगे?
भाई 6666 आयतों में से एक भी आयत नहीं है इस पे, दिखाओ।
औरतों की इज्जत करना ऐसा कुछ है ही नहीं कुरान में, आप बोल रहे।